आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, हमारा आज का क्वेश्चन है, क्या question? Which of the following do not represent Bohr's model of atom correctly? कौन जो है यहाँ पर करेक्टली uh, जो है Bohr's model of atom जो है नहीं दर्शा रहा, ये हमको यहाँ पर बताना। तो बोर्स मॉडल में जो है ये आ, उसने क्या बोला था कि सबसे पहले तो आपका जो है क्या होगा, यहाँ पर न्यूक्लियस होगा। तो जो आपका न्यूक्लियस होता है उस पर जो है पूरा का पूरा मास जो है ये आपका क्या रहता है, यहाँ पर सेंटर्ड रहता है। तो जो भी एटम का जो मास आएगा वो आपका सेंटर्ड रहेगा न्यूक्लियस पर। तो सबसे पहले जो है न्यूक्लियस आएगा। अब इसके बाद जो है आपकी सेल आएगी। तो पहली सेल जो है ये आपकी के सेल जो है ये कहलाएगी। तो ये जो है ये आपकी के सेल है। के सेल में मैक्सिमम जो है ये आपके दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, वन और two. So this is the K shell, K shell. इसके बाद जो है नेक्स्ट जो सेल आएगी वो आपकी एल सेल आएगी और एल सेल जो है ये आपकी यहाँ पर आ जाएगी और इसमें जो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वो आपके कितने आ जाएंगे, एट तक आएंगे। ठीक है, एट से ज़्यादा आपके इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे इसमें एल सेल में। तो one two three four five six seven और जो है ये आपका एट। तो मैक्सिमम जो है ये एट ही इलेक्ट्रॉन जो है ये आपके एल सेल में आ सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ये आपके क्या दो ही सेल जो है बनाए जा रहे हैं चारों स्ट्रक्चर में। तो हमको जो है दो ही सेल में जो है हमने बता दिया कि बोर्स का जो मॉडल हो सकता है वो आपका क्या हो सकता है, अंदर जो है मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, जब ये दो इलेक्ट्रॉन फिल हो जाएंगे तब हम बाहर वाली सेल पर आएंगे और बाहर वाली सेल जो मतलब एल सेल है इसमें जो है मैक्सिमम जो है ये आपके एट इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। तो आपके जो है यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन से लगाकर एट मतलब आठ इलेक्ट्रॉन तक इसमें आ सकते हैं। तो जो पहला डायग्राम दिया जा रहा है इसमें क्या है कि ये न्यूक्लियस है अंदर वाला, इसके बाद जो है ये फर्स्ट सेल मतलब के सेल में जो है दो इलेक्ट्रॉन है, ये सही है। इसके बाद जो है ये आपके मैंने बोला था सेकंड सेल मतलब एल सेल में जो है एक से लगाकर आठ इलेक्ट्रॉन जो है हो सकते हैं, तो इसमें फाइव इलेक्ट्रॉन मतलब ये जो है ये करेक्टली रिप्रेजेंट कर रहा है। अब इसके बाद जो है ये सेकंड में जो है ये न्यूक्लियस है और सेकंड मतलब जो पहली सेल है उसमें चार इलेक्ट्रॉन है, ये गलत है। मैक्सिमम जो है ये आपके दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं बाय the formula जो है आ, आपके जो नंबर ऑफ जो भी हम सेल पर बात करेंगे उसमें जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है ये आपके कितने आ सकते हैं। अगर हम के सेल की बात करते हैं मतलब जो एन की वैल्यू जो है हमें फर्स्ट एक रखनी पड़ेगी, तो टू इंटू वन स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आपका टू आ जाएगा। और अगर एल सेल की बात करते हैं तो एल सेल में जो है एन की वैल्यू जो है हमें टू रखनी पड़ेगी, तो यहाँ पर जो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे वो कितने हो जाएंगे, टू इंटू टू स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर एट हो जाएगा। तो आपके जो है पहली सेल में जो आपके फोर इलेक्ट्रॉन्स हो गए, तो दो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा होने नहीं चाहिए, तो ये बोर मॉडल जो है ये करेक्टली रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। अब हम आते हैं थर्ड वाले पे। थर्ड वाले में जो है ये न्यूक्लियस हो गया, दो इलेक्ट्रॉन जो है आपकी पहली सेल में के सेल में है, तो ये आपका सही है। इसके बाद जो है ये आपके one two three four five six seven, तो ये आपके जो है सेवन इलेक्ट्रॉन्स है। और तो मैंने बोला जो एल सेल है उसमें मैक्सिमम जो है एट इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, मतलब एक से लगाकर जो है ये आपके आठ इलेक्ट्रॉन तक हो सकते हैं। तो ये बिल्कुल जो है करेक्टली रिप्रेजेंट कर रहा है। अब इसके बाद जो है फोर्थ वाले पर आते हैं, तो ये न्यूक्लियस हो गया और ये आपकी के सेल हो गई। तो के सेल पर जो है दो इलेक्ट्रॉन है। इसके बाद जो है ये एल सेल है, एल सेल में जो है मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन जो है ये आपके आ सकते हैं। तो one two three four five six seven eight nine, तो इसमें जो है ये आपके कितने नाइन इलेक्ट्रॉन्स है, ये आपका गलत है। तो एल सेल में जो है ये आपके मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। तो ये बोर मॉडल को जो है करेक्टली रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। तो कौन नहीं कर रहा, सेकंड एंड फोर्थ, और सेकंड एंड फोर्थ जो है ये आपके ऑप्शन नंबर थर्ड में। सो ऑप्शन थर्ड जो है ये इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।